हाय दोस्तों, मैं कुसुम, स्वागत है आपका Kusum Rasoi में। तो हर रोज़ रोटी पराठा या ब्रेड खाकर बोर हो गए हैं ना, या फिर वही रेगुलर पोहा, तो आज हम ट्राई करते हैं बनारसी हरियाली पोहा या कहें हरियाली चूड़ा पुलाव। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम लेंगे चूड़ा यानी पोहा, यह है 250 ग्राम। तो यहाँ मैंने मीडियम थिक वाला चूड़ा लिया है, एकदम बारीक भी नहीं है और ज़्यादा मोटा भी नहीं है। तो मीडियम थिक वाला पोहा लेंगे तो इसे बस तुरंत धो करके और पानी से छान लेना है। एकदम बारीक वाला अगर पोहा लेंगे तो वो गीला हलवा बन जाएगा, इसलिए उसे यूज़ नहीं करना है। अगर आपने मोटा वाला लिया है पोहा तो फिर उसे थोड़ी देर पानी में आपको छोड़ना होगा ताकि वो थोड़ा सॉफ्ट हो जाए। थोड़ी देर का मतलब होता है एक दो मिनट, ऐसा नहीं कि आधे घंटे के लिए छोड़ दिया तब तो वो, वो भी हलवा हो जाएगा। अब इसे फटाफट से धो करके तुरंत हम पानी में से छान लेंगे, क्योंकि ये भी अगर ज़्यादा देर पानी में रहेगा तो फिर ये फूल जाएगा और गीला हो जाएगा, तो हमें वैसा नहीं बनाना है। हम इसे पानी में से छान कर साइड में रख देते हैं ताकि थोड़ा हवा लग जाए और इससे सारा एक्स्ट्रा पानी निकल जाए। तब तक हम तैयारी करेंगे आगे की। तो मैंने लिया एक मीडियम साइज़ का प्याज और इसे हम स्लाइस में कट कर लेंगे। एकदम बारीक भी प्याज नहीं कट करना है, इस तरह से पतले पतले स्लाइस हमें कट करने हैं। इसे हम रख देंगे साइड में। और यहाँ मैंने लिया तीन चार हरी मिर्च, तो जितना तीखा बनाना हो उस हिसाब से ले, मगर ये थोड़ा स्पाइसी होता है तो ही अच्छा लगता है। और हंड्रेड ग्राम मैंने लिया धनिया की पत्तियों को, इन सबको काट करके मैंने डाला ग्राइंडर जार में। काट के डालने से आसानी से पिस जाता है, अगर पूरे साबुत डालेंगे ना तो फिर टुकड़े रह जाते हैं, इसलिए मैंने इन्हें चॉप कर दिया है। इसी के साथ दस बारह कलियाँ लहसुन की और एक इंच अदरक चॉप करके डाला है और एक छोटा चम्मच जीरा डाला है। इन सबको हमें ग्राइंड कर लेना है। तो आवश्यकता अनुसार पानी डाल करके इसे पीसें। बेसिकली हमें इसकी चटनी तैयार करनी है, ज़्यादा पतला नहीं पीसना है। अब पैन में थोड़ा सा हम ऑयल डालेंगे, तो यहाँ हमें मस्टर्ड ऑयल नहीं यूज़ करना है। और जब तेल गर्म हो जाए तो इसमें डालेंगे थोड़ा सा जीरा और दो छोटे तेजपत्ते तो मैंने डाला, अगर बड़ा तेजपत्ता है तो एक डालें। और जब जीरा अच्छी तरह से चिटक जाए तो हम इसमें डालेंगे पोहा को। गैस के फ्लेम को मैंने हाई टू मीडियम रखा है और इसे हम हम फ्राई करेंगे जब तक कि इसके दाने अलग-अलग ना हो जाएं। तो चार से पाँच मिनट में पोहा अच्छी तरह से फ्राई हो जाता है। तो क्या आपने ये पोहा कभी बनाया है और आप किस-किस तरह के पोहे बनाते हैं कमेंट्स बॉक्स में लिखना ना भूलें। और ये रेसिपी आपने ट्राई करी और आपको अच्छा लगा तो वो भी बताना ना भूलें। तो देखिए हमारा पोहा जो है अच्छी तरह से फ्राई हो गया है, ये थोड़ा श्रिंक हो गया है और इसके दाने देखिए कितने अच्छे से खिल गए हैं। तो अब इसे हम एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेंगे। ट्रांसफ़र करने के बाद इसे थोड़ा फैला देना है ताकि इसमें जो स्टीम बन रहा है वो बाहर की तरफ निकल जाए। अब चलते हैं पैन को फिर से हम गर्म करेंगे। इसमें थोड़ा सा डालेंगे ऑयल और इसमें डालेंगे एक चौथाई चम्मच जीरा। तो गैस के फ्लेम को मैंने यहाँ हाई टू मीडियम के बीच में रखा है और इसी के साथ हम एक तेज़पत्ता भी डाल देंगे। तो इस चूड़ा मटर पुलाव में ना जीरे और तेज़पत्ते का तड़का बहुत ही अच्छा लगता है, इसलिए इसे ज़रूर डालें। जब जीरा अच्छी तरह से चिटक जाए यानी अच्छी फ्राई हो जाए तब इसमें हम डालेंगे प्याज जो हमने पहले कट करके रखा था।
इसे हल्का गुलाबी होने तक हमें फ्राई करना है। तो प्याज देखिए फ्राई हो गया, इसे ज़्यादा जलाना नहीं है, इतना ही गुलाबी करना है। अब इसमें डालेंगे हमने जो चटनी तैयार की थी वो, या हरा मसाला कहें। इसमें थोड़ी सी हम हल्दी डाल देते हैं ताकि अच्छा कलर आए। तो एक चौथाई छोटा चम्मच मैंने हल्दी पाउडर डाला है। आप बिना हल्दी के भी इसे बना सकते हैं। और इसे हम अच्छी तरह से भूनेंगे ताकि अदरक और लहसुन का जो कच्चा वाला स्मेल है ना, वो निकल जाए। तो ये जब पैन छोड़ देता है, इसका मतलब अच्छी तरह से फ्राई हो गया है तो तीन से चार मिनट में अच्छी तरह से भुन जाता है और इससे बहुत ही अच्छी खुशबू आती है। अब इसमें हम डाल देंगे मटर। तो मैंने यहाँ एक कप मटर डाला है। मटर को भी हम दो तीन मिनट फ्राई कर लेंगे। तो आप चाहें तो इसमें गाजर को भी छोटे पीस में कट करके यहाँ ऐड कर सकते हैं और मटर के साथ अच्छी तरह से भून लें। अब इसमें हम पानी डालेंगे तो एक कप हमें पानी डालना है। तो मैंने जिसमें मिक्सी जार में चटनी पीसा था ना, हरी मसाला, उसी में पानी डालकर मिलाकर डाल दिया है। और इसमें डाल देंगे हम स्वाद अनुसार नमक, ताकि मटर के अंदर तक नमक का स्वाद जाए। गैस के फ्लेम को ना मैंने यहाँ लो टू मीडियम कर दिया है और धीमी धीमी आंच पे मटर हमारा पकता रहेगा। तो चार से पाँच मिनट में मटर अच्छी तरह से पक जाता है। तब तक हम एक टमाटर और एक मीडियम साइज़ का प्याज बारीक चॉप कर लेंगे। तो एकदम बारीक भी नहीं करना है, देखिए इस तरह के मोटे मोटे पीस कट करने हैं। तो देखिए मटर हमारा पक चुका है और जो हमने पानी डाला था वो भी सूख चुका है। तो हमें ग्रेवी इतनी रखनी है। हाँ मटर देखिए अच्छी तरह से नरम हो गए। ग्रेवी अगर पतली रखेंगे और ज़्यादा रखेंगे तो जो हमारा चूड़ा मटर पुलाव है ना वो गीला हो जाएगा। तो इसलिए ग्रेवी की क्वांटिटी कम रखें और इसमें हम डालेंगे फ्राई किए हुए पोहे को। तो वापस से इसे हमें ग्रेवी में डालना था ना, इसलिए स्टार्टिंग में पोहे को अच्छी तरह से फ्राई करना ज़रूरी है। अगर स्टार्टिंग में वो गीला रहेगा तो फिर मसालों को कैसे सोक करेगा और अच्छा फ्लेवर कैसे आएगा, और जब उसे वापस ग्रेवी में डालेंगे गीले पोहे को तो वो हलवा बन जाएगा। इसलिए स्टार्टिंग में उसे अच्छी तरह से भून लें, उसके बाद हम इसे मसाले में डालेंगे। बाय चांस ग्रेवी कम हो जाए और पोहा टाइट हो जाए तो क्या करें, इसमें थोड़ा सा पानी स्प्रिंकल कर दें, गैस के फ्लेम को धीमा करके इसे ढक दें और दो तीन मिनट इसे पकने दें, तो आपका पोहा जो है ना नरम हो जाएगा। और इसे हमें ग्रेवी में डालने के बाद वापस से दो तीन मिनट फ्राई करना है ताकि ग्रेवी को अच्छी तरह से सोक कर ले और इसके दाने वापस से खिले खिले बन जाएं। और जब अच्छी तरह से जब फ्राई हो जाए तो हमने जो प्याज और टमाटर चॉप करके रखा था उसे डालेंगे और इन सबको अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे। तो मैंने इसे पैन में ही मिक्स कर लिया है। आप चाहें तो सर्विंग प्लेट में रखकर ऊपर से गार्निश करके सर्व कर सकते हैं। ऐसे मिक्स करने से होता है यानी कि अच्छी तरह से मिल जाता है और हर स्पून हर बाइट में आता है। तो ये हमारा हरियाली मटर पोहा तैयार है। आप इसे क्या नाम देना चाहेंगे कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर लिखें और इसे सर्व करें, पता है कैसे, अपने पसंदीदा नमकीन के साथ, या फिर सेव रखें, भुजिया रखें या मिक्सचर रखें और इसका आनंद उठाएं। इंजॉय करें।